Hello everyone, myself doctor Bharat Singh Meena from government college Kota. आज हम Oxidation and Reduction के अंतर्गत जल में रिडॉक्स स्थायित्व या हम कहें रिडॉक्स स्टेबिलिटी इन वाटर के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो आइए जल में रिडॉक्स से रिलेटेड जो बिंदु हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। पहला बिंदु है कि उन अणुओं या आयनों को ही जल में स्थायी कहा जाएगा जो न तो जल को ऑक्सीकृत कर सकें, न ही अपचयन कर सकें और न ही उसका असमानुपातन संभव हो, वही अणु और आयन जल में स्थायी कहलाएँगे। और जो पदार्थ जल से क्रिया करके हाइड्रोजन मुक्त करेंगे, इसका मतलब क्या है कि वे जल को H2 में अपचयित करके और वे पदार्थ स्वयं कैसे हो जाएँगे, ऑक्सीकृत हो जाएँगे। इसी प्रकार आप देखेंगे कि जो पदार्थ जल से क्रिया करके ऑक्सीजन मुक्त करेंगे, इसका मतलब यह है कि वह जल को O2 में ऑक्सीकृत करके और वे पदार्थ स्वयं कैसे हो जाएँगे, अपचयित हो जाएँगे। और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो जल की प्रेजेंस में स्वतः ही ऑक्सीकृत और अपचयित हो जाते हैं, अर्थात कैसे हो जाते हैं, वे असमानुपातित हो जाते हैं। पहला बिंदु तो स्टेबिलिटी का ये है। दूसरा है <clears throat> जल में रिडॉक्स अभिक्रियाओं के कंप्लीट होने में दो प्रमुख अभिक्रियाओं का योगदान है। पहला है जल का हाइड्रोजन में अपचयन और विपरीत क्रिया हाइड्रोजन का जल में ऑक्सीकरण। क्लियर? पहला क्या हुआ, जल का हाइड्रोजन में अपचयन और विपरीत क्रिया हाइड्रोजन का जल में ऑक्सीकरण। दूसरा है ऑक्सीजन का जल में अपचयन और विपरीत क्रिया जल का ऑक्सीजन में ऑक्सीकरण। तो ये दो प्रमुख अभिक्रियाओं का योगदान है जल में रिडॉक्स अभिक्रियाओं के संपन्न होने में। तीसरा आप देखिए, यहाँ H two O, H two O है, जल है, और ये प्लस टू इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर ये H2 में परिवर्तित प्लस ओ एच माइनस में परिवर्तित, अर्थात हम कहें कि क्षार धातु एवं क्षारीय मृदा धातुएँ जल के साथ इस प्रकार की अभिक्रियाएँ संपन्न करके क्या मुक्त करती हैं, हाइड्रोजन मुक्त करती हैं। चौथा जल में रिडॉक्स स्टेबिलिटी का बिंदु है इनमें भी क्षार धातुएं तो कैसी होती हैं, अत्यधिक तीव्रता से रिएक्शन करती हैं, जबकि क्षारीय मृदा धातुओं के साथ अभिक्रिया की तीव्रता थोड़ी कम होती है। देखिए ये क्षार धातुओं के साथ रिएक्शन है, ये क्षार धातु है और ये जल के साथ रिएक्शन कर, कर रही है, और इस प्रकार से M plus O H minus one upon H two, और क्षारीय मृदा धातु है तो यहाँ पर M two plus O H का whole two S plus H two. किसी धातु के लिए मानक अपचयन विभव का मान जितना उच्च ऋणात्मक होगा, ध्यान दें, उस धातु के लिए मानक अपचयन का जो मानक अपचयन विभव की वैल्यू है वो कैसी होगी, अगर हाईली नेगेटिव होगी तो वह धातु उतनी ही तीव्रता से जल को हाइड्रोजन में क्या कर देगी, अपचयित कर देगी। पांचवा बिंदु है कि ऑक्सीजन का जल में अपचयन और विपरीत क्रिया जल का ऑक्सीजन में ऑक्सीकरण। आप देखिए O two plus four H plus plus four electron और ये टू एच टू ओ, विपरीत क्रिया जल का ऑक्सीजन में ऑक्सीकरण। अब आप देखिए कोबाल्ट थ्री प्लस और सीरियम फोर प्लस जैसे आयन जल को अम्लीय माध्यम में ऑक्सीकृत करके क्या मुक्त करते हैं, ऑक्सीजन मुक्त करते हैं। देखिए ये कोबाल्ट की रिएक्शन जल से रिएक्शन हुई और यहाँ पर ये O2 मुक्त किया। इसी प्रकार से सीरियम ये जल से रिएक्शन करके और ये O2 मुक्त कर रहा है। इन दोनों अभिक्रियाओं के रिडॉक्स विभव से जलीय माध्यम में किसी रिडॉक्स तंत्र के स्टेबिलिटी का अनुमान लगाया जा सकता है। जल का स्वतः ही वियोजन किस प्रकार से होता है, देखिए ये H2O है और इसका स्वतः वियोजन हो रहा है H plus plus O H minus में। और जल के अपचयन की क्रिया किस प्रकार से होगी, H plus plus electron ग्रहण किया और ये वन अपॉन एच टू के रूप में कन्वर्ट हो गया। और अर्धसेल के लिए इसके लिए E बराबर E zero minus point zero five nine log P H two one upon two और ए प्लस। अब आप देखें यदि उदासीन जल को H plus बराबर टेन टू की power minus seven and hydrogen gas कितने वायुमंडल दाब पर, एक वायुमंडल दाब पर, तो अभिक्रिया के लिए जो E आएगा वो आएगा minus point forty one volt.
ये यदि विलयन क्षारीय हो तो यहाँ क्या होगा कि एक मोलर क्षारीय हो तो H plus की जो वैल्यू है वो ten to power minus fourteen होगा, और तब जो अर्ध सेल के लिए E आएगा वो आएगा माइनस पॉइंट एट्टी थ्री volt होगा। अब आप देखें कोई रिडॉक्स तंत्र जिसके लिए ई जीरो का मान कितना आया माइनस फोर्टी वन वोल्ट से अधिक ऋणात्मक हो तो वह हाइड्रोजन के लिए एक वायुमंडल दाब पर जल को अपचयित कर देगा, और कोई रेडॉक्स युग्म जिसके लिए ई जीरो का मान यहाँ पर आया था माइनस पॉइंट एट्टी थ्री से उच्च ऋणात्मक है, तो उन परिस्थितियों में क्या होगा, हाइड्रोजन के वायुमंडल दाब पर एक मोलर क्षार विलयन को अपचयित कर देगा। लेकिन यह अपचयन अधिक महत्व का नहीं है। इसके क्या कारण है, किस वजह से ये अधिक महत्व का नहीं है, तो इसके दो मुख्य रूप से कारण हैं। पहला तो ये है कि अधिकांश तंत्रों में धात्विक हाइड्रोक्साइड या कहें हम जलयोजित धात्विक ऑक्साइडों की एक परत चढ़ जाने के कारण ये तंत्र जल को क्या कर नहीं पाते, अपचयित नहीं कर पाते। और दूसरा दूसरा क्या कारण है कि कुछ एम एन अपॉन एम तंत्र जो वैसे जल को अपचयित करने में दुर्बल हैं, जैसे Z N two plus upon Z N, वो क्या करेंगे, जेड एन ओ एच का होल फोर टू माइनस प्रकार के स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाने के कारण एक एम क्षारीय जल को अपेक्षा से अधिक तीव्रता से अपचयित कर देते हैं। अब आप देखें ऑक्सीजन के अपचयन द्वारा जल के निर्माण की क्रिया किस प्रकार से हो रही है। ये ऑक्सीजन है one upon two O two plus two H plus one M plus two electron और ये एच टू ओ, यहाँ पर ई जीरो आया plus one point two three volt, और इसके लिए जो अर्ध सेल अभिक्रिया हो रही है वो हो रही ई बराबर E zero minus point zero five nine upon two log one upon P O two और ब्रैकेट बंद one upon two A H plus का होल स्क्वायर। यदि पी ओ टू बराबर कितना है, एक ए टी एम है, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, one point two three minus point zero five nine P H. अर्थात हम कहें कि इस सेल का जो ई एम एफ है सेल विलयन की पी एच पर निर्भर करेगा। और यदि विलयन प्रबल अम्लीय है अर्थात कहें पी एच बराबर जीरो, तब सेल का ई एम एफ कितना हो जाएगा, ई बराबर वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट। यदि विलयन उदासीन हो अर्थात कहें पीएच बराबर सेवन हो, तब सेल का ई एम एफ कितना हो जाएगा, ई बराबर one point two three minus bracket point zero five nine into seven, और ई की जो वैल्यू आएगी वो आएगी पॉइंट एटी टू वोल्ट। और यदि विलयन प्रबल क्षारीय हो तो प्रबल क्षारीय का मतलब है पीएच बराबर फोर्टीन, तब सेल का ईएमएफ होगा ई बराबर one point two three minus bracket point zero nine into fourteen, और जो ई निकलेगा इसके लिए प्रबल क्षारीय के लिए वो निकलेगा पॉइंट फोर्टी वोल्ट। अतः इनसे हम ये कह सकते हैं कि यदि किसी रिडॉक्स तंत्र के लिए ई जीरो का मान प्लस पॉइंट फोर्टी थ्री वोल्ट से अधिक धनात्मक है तो वह शून्य पीएच पर जल का ऑक्सीकरण कर देगा। इसी प्रकार यदि रिडॉक्स तंत्र के लिए ई का मान प्लस पॉइंट एटी थ्री वोल्ट से अधिक धनात्मक है तो वो कितनी पीएच उदासीन विलयन पर करेगा, सेवन पीएच पर जल को ऑक्सीकृत करेगा। और इसी प्रकार से यदि रिडॉक्स तंत्र के लिए ई जीरो का मान प्लस पॉइंट फोर्टी वोल्ट से अधिक धनात्मक है तो वह प्रबल क्षारीय माध्यम फोर्टीन पीएच पर जल को ऑक्सीकृत करेगा। तो ये ध्यान रखें कि अगर पीएच का मान वेरी कर रहा है तो उसके धनात्मक वैल्यूज भी वेरी करेंगे, और धनात्मक वैल्यूज वेरी करेंगे तो उन वैल्यूज के बिहाफ पर ही वो जल को ऑक्सीकृत करेगा। क्लियर। अब हम बात करते हैं जल का स्थायित्व क्षेत्र, the stability field of water. इसमें क्या होता है, यदि जलीय विलयन में विभिन्न तंत्रों के अपचयन विभव एवं पीएच मानों को एक दूसरे के विरुद्ध क्या करोगे, आलेखित किया जाए, तो क्या देखेंगे आप, पीएच फोर एवं नाइन के मध्य और अपचयन विभव माइनस पॉइंट सिक्स एवं प्लस वन के मध्य तथा माइनस पॉइंट थ्री एवं माइनस पॉइंट सिक्स के मध्य एक ऐसा क्षेत्र प्राप्त होता है जिसमें जल का न तो ऑक्सीकरण संभव है और न ही अपचयन। इस क्षेत्र को हम जल का स्थायित्व क्षेत्र कहते हैं। आप देखिए जो वैल्यूज दिखाई हैं, पीएच कौन, पीएच कितना, पीएच नाइन, आप देखें पीएच फोर एवं पीएच नाइन के मध्य का क्षेत्र हो गया। और अपचयन विभव कितना बता रहे हैं, अपचयन विभव पॉइंट सिक्स एवं प्लस वन पॉइंट सिक्स और प्लस ये पॉइंट सिक्स है और ये वन के मध्य तथा पॉइंट थ्री, ये पॉइंट थ्री एवं माइनस पॉइंट सिक्स के मध्य।
का क्षेत्र हमें कैसा प्राप्त हो रहा है, जो क्षेत्र प्राप्त हो रहा है जहां पर क्या जल का क्या नहीं हो पाता, ऑक्सीकरण संभव नहीं है, ना ही अपचयन संभव है। तो इस क्षेत्र को ही हम जल का स्थायित्व क्षेत्र या स्टेबिलिटी फील्ड कहते हैं, जैसा कि इस डायग्राम के माध्यम से आपको दिखाई दे रहा है। अब आप देखिए इस डायग्राम में देखने पर हम क्या देख रहे हैं, पीएच फोर और पीएच नाइन पर दो लॉन्गिट्यूडिनल या कहें ऊर्ध्वाधर रेखाओं को एक रेखा ऊपर वन वोल्ट और पॉइंट सेवन वोल्ट पर काटती है। देखिए ये काट रही है आप, वन वोल्ट और पॉइंट सेवन वोल्ट पर ये काट रही है, जबकि एक रेखा नीचे minus point three volt minus point six volt पर काटती है। ये देखिए माइनस पॉइंट थ्री वोल्ट और माइनस सिक्स वोल्ट पर काट रही है। इन चारों रेखाओं के मध्य भाग को जल का स्थायी क्षेत्र कहा जाता है। अतः मानक अपचयन विभव एक से अधिक वाले पदार्थ जल को ऑक्सीजन में ऑक्सीकृत कर देंगे, जबकि माइनस पॉइंट सिक्स से मानक अपचयन विभव के कम होने पर पदार्थ जल को क्या करेगा, हाइड्रोजन में अपचयित कर देता है। और इस चित्र से एक बात और स्पष्ट होती है, यदि विलयन की पीएच चार से नौ के मध्य है, या हम कहें न तो विलयन प्रबल क्षारीय है और न ही प्रबल अम्लीय, तो ऐसे विलयन को वो पदार्थ न तो ऑक्सीकृत कर सकते और न ही अपचयित। और इनके मानक अपचयन विभव का जो मान है वो किसके मध्य होगा, माइनस पॉइंट सिक्स वोल्ट से वन वोल्ट के मध्य होगा। तो ये आपका क्या था, जल के स्थायित्व क्षेत्र का क्राइटेरिया, जो हमने देखा किन किन के मध्य होता है वो। पीएच तो उसकी क्या होती है, चार एवं नौ के मध्य, और अपचयन विभव का मान होता है उसके लिए पॉइंट सिक्स एवं प्लस वन के मध्य का। तो ये इन चारों पीएच और अपचयन विभव की वैल्यूज के मध्य का क्षेत्र होता है, वो आपका जल का स्थायित्व क्षेत्र कहलाता है। तो आज हमने डिस्कस किया एक तो जल में रिडॉक्स स्थायित्व और जल के रिडॉक्स स्थायित्व के लिए क्या-क्या कंडीशंस होती हैं उनके बारे में डिटेल से अध्ययन किया। साथ ही हमने अध्ययन किया जल के स्थायित्व क्षेत्र के बारे में। Thank you.